नमस्ते मैं डॉक्टर शुक्त्र पाठी आपका श्वागत करता हूं आपके अपने चनल हिस्ट्री कल्चर एंड रिसेट मेटलोजी में साथियों आज हम विश्व इतियास के एक बहुत ही महत्पून टॉपिक पर चर्चा करेंगे और बहुत ही संक्षेप में नोट्स के साथ चर्चा करेंगे जैसे मैं पिछले कुछ दिनों से आपको नोट्स भी दे रहा हूं अपने हाथ से बनाये हुए जिससे कि आपको परिक पड़ी होगी तो जापान एक मात्र एशिया का ऐसा देश था जो सामराजवाद का शिकार नहीं बना उसने सामराजवादियों के लिए प्रारभ में अपने दरवाजे नहीं खोले और जब मजबूर हो करके उसे उन्हें थोड़ी बहुत साहूलियत देनी पड़ी जैसे यह भी इनको जैसा ही बनना पड़ेगा और फिर जापान में जो सामन्त बढदी साशन ब्यवस्ता थी उसके किलाब एक करांत ही हुई और उस करांत की बाद वहां जो है मेई जी रेस्टोरेशन जिसे बोलते हैं मेई जी रेस्टोरेशन यानि कि जो मद्यकाल में मेई जी वहां के राजा को बोलते हैं शाशक को जो वहां का राजा जो था वो जिसके उपर सामन्तों ने एक तरह से एधिकार कर लिया था यहांने कि सामन्त जैसा चा़ते थे वैसा ही उकरता था सा लेकिन अब उसकी पाnes की व् bestimm किया गया और फिर उसके बाद उस समय टोकू का वा शोगुन जो थे देरे देरे उनका प्रभुत्वा कतम हुआ और फिर जापान का modernization प्रारंब हुआ यानि जापान का आधुन की करण प्रारंब हुआ जापान के आधुन की करण पे एक वीडियो मेरी है वह आप लोग देख लीजिए अगया वर्डिस्ट्री वाले प्लेइलिस्ट कोल करके तो जापान ने अपने आपको लगभग 20 वर्षों में ही उतना ताकतवर उतना शक्तिशाली बना लिया अध्योगिक रूप से अपना अध्योगी करण किया उसने और अपने हाँ सिक्षर संस्ताओं का विकास किया स्कूल, कॉलेज, इंजिनिरिंग, साइन्स, टेकनलोजी हर चीज में बहुत आगे हो गया अपने मिलिटरी का उसने आदनिक डंग बगठन किया और उसने स्वेंग सामराजवाद के खेत्र में अपनी किस्मत आजमानी शुरू किया और दीरे दीरे एक सामराजवादी से बड़े से बड़े देशों को भी हरा दिया, चाइना को हरा दिया, कूरिया, मंचूरिया वगरे पर उसने आकमर किया, उन पर अधिकार किया, तो आएए, चर्चा करते हैं, जापान में से निकवाद के उद्रे और विकास पर, लेकिन साथियों, चैनल को आप सब्सक्रा कराईए, आए, तो मिलिटरिजम इन जापान, या जापान में सैनिकवाद, तो सबसे पहले हम यह जानते हैं, कि सैनिकवाद का अर्थ क्या होता है, तो सैनिकवाद वह सिद्धां तत्वा पध्धती है, जो समाज एवंग राज्य में, शश़श्त्र से नाओं की पता का मुल्यांकन करता है, सैनिवाद का स्वाभावी कर्थ होता है, संपूर्ण समाज का युद्ध सन्नाह, तथा सैनिकवाद, यानि कि एक ऐसी परिस्तिती पैदा कर देना कि पूरा का पूरा समाज, वो युद्ध की बातें सोचने लगें, उठते बैठते सोते जागत किवल युद्ध की बात करें, यानि कि जिसे शान्ती पसंद नव, जैसे आप देखते हैं, हिटलर, मुसोलनी वगरे ने इस तरह का वातावरन पैदा किया था, जर्मनी और इटली में, तो इसका भावनात्मक पक्ष होता है, समस्याओं का युद्ध के माध्यम से निवार युद्ध के माध्यम से करने के पक्षधर होते हैं, तिस ब्योस्था में शक्ति, विवेक, शील, शान्ति प्रियनेताओं के हाथ में नहीं, परंतो सेना पतियों के हाथ में चली जाती है, और इनको इनका वेतन शान्त के लिए नहीं, बलकि युद्ध के लिए होता है, सेना जो है वो अपने शाष्कों के उपर हावी रहती है, सेना जैसा चाहती है, वैसे ही करते हैं समय, हमारे बलोस में, पाकिस्तान में भी बहुत समय तक आप देखिए, और अभी भी सेना के कहने पर ही सब कुछ महाँ पर होता है, तो मित्रों, हम चर्चा कर रहे हैं, विश्युद्यों के समय की, मतलब जब ये परिशितियां बनी के विश्युद्ध होना अनिवार हो गया, अब उसके बाद एक ही विश्युद्ध नहीं हुआ, बलकि दूसरा विश्युद्ध हुआ, तो उस समय जापान की जो सहिन बाद था जापान का, वो अपने चरम पर था, तो दोनों विश्युद्धों के बीच जापान में, हम एक आदर्श प्रकार का सैनिक बाद पर लक्षित करते हैं, जापानी सैनिक बाद के विश्युद्ध के लिए, हमें मैईजी यू गिवंग एशिया में ब्रिटिश शक् की भूमिका का परिक्षण करना पड़ेगा, अभी हमने मैईजी पुनस्थापना की चर्चा की प्रारम है, मैईजी पुनस्थापना के उपरांत, जापान का पाश्यात्ती करणिंगों और द्योगी करण बड़ी तेजी से हुआ, जिसके परिणाम बड़े महत पूंड मैईजी रेस्टोरेशन यानि की जापान के का जो राजा था उसकी शक्तिकी पुनस्थापना, मैईजी पुनस्थापना के फलस्वरूप जापान के सैन्यवल में अपारविर्दी हुई, एवंग जापान में सामराजवादी भावना का विकास हुआ, नए नए वैग्यान प्रति उसकी प्रारंबिक सफलताओं ने जापान की मात्वा कांख्षा में विरिद्धी की एवंग जापान को इस दिशा में मजबूती से अपने पाउज माने का आउसर मिला। जैसे हम लोग अब चाइना और जापान का इतिहास पढ़ेंगे जिससे कहा जाता है तो आप देखेंगे कि जापान ने जब अपना आधुन की करन किया था तो सबसे पहले उसने चाइना के विरुद्धी अपनी किस्मत आजमाई थी और साइनो जैपनी जवार बोलते हैं उसे और चीन को उसने कई बार युद्धों में पराजित किया तो राजनैतिक आर्थिक शक्तियों के साथ ही साथ जापान की एक राष्ट्रियतावादी प्रिष्ट भूमी भी थी देश से बढ़कर कुछ नहीं इस विचारधारा ने जापान के सैनिक परसार के प्रति प्रेरग बल का कार्य किया जापान में पूझी बात का विकास ये रोपी ये देशों जैसे ब्रिटेन फ्रांस आदि के पूझी बात से किंचित भिन्न था यानि कि जापान का जो जापान में भी पूझी बात का विकास हुआ लेकिन ब्रिटेन फ्रांस आदि के पूझी बात से तोड़ा अलग था कोहाचीरो ताकाहाशी के शब्दों में यह इतियासकार है जापान के तो कोहाचीरो ताकाहाशी के शब्दों में यहाँ इसका विकास निरंकुष्टा के समेकन एवन सामन्ती अविजात वर्ग के संदक्षन एवन नियंत्रन के आधार पर हुआ और यही कारण था कि अध्यक्वी करणें उपाश्यात्य करण जापान के जोरदार एवंग सोस्पस्ट राष्ट्रवात को दबा नहीं सका मित्रों जापानी सेनिक बाद की आदर श्वादी प्रिष्ट भूमी समान रूप से महत्पूर्ण है संब्राट को नेतिकता एवंग राजनेतिक वैधता का अंतिम आधार बनाकर जापान के पोलिटिकल रिलीजन ये राजनेतिक धर्म का अनुमोदन इस संबंद में एक महत्पूर्ण तथ्य था जो की शिंतो संप्रदाय के प्रभावों में सामने आया शिंतोवाद पूजा की एक पद्धती थी किन्तो इसका प्रयोग उगर रास्टवाद का प्रतनेधित्यो करने के लिए किया गया जो की दैवी उत्पत्ति के सिद्धान पर आधारित था जबकि आप देखिए जापान में बुद्धिजम का भी प्रशार हुआ बुद्धिजम अहिंसा उगरे की बात करता था लेकिन यहां हम यह देखते हैं कि शिंतोवाद ने जो की जापान में प्रचलित था एक धर्म के रूप में जो कि उनका पॉलिटिकल रिलिजन हो गया एक तरह से और उसने उगरवाद को बढ़ावा दिया दूसरा आदरश्वादी कारण जापान का मनरो सिध्धान्त था विस्तार वादियों द्वारा यह आश्वाशन दिया गया था कि जापान का मिशन चीन से ये रोपिये प्रभाव समाप्त कर उसकी साहिता करना है उसी वहाती जैसे संग्यप्त राज अमेरिका ने लाइटिन अमेरिका में किया था तो इस सिध्धान्त के द्वारा जापान पूर्वी एशिया में नई वेवस्ता उत्पन करने का प्रयास कर रहा था वो यह चाहता था कि पूर्वी एशिया में उसकी तूती भोले है वो जैसा चाहे जापान वैसा पूर्वी एशिया में हो और काफी हद तक उस समय हो भी रहा था सैनिक विजयों द्वारा जापान की संब्रिद्धी का स्वपना तो सैनिक नेताओं के पूर्वा भी मुखी करण एवंग साहसिक कदम उठाने की उनकी इक्षाओं ने भी सैनिक गद्विदियों की लहर की प्रिष्ट भूम निर्मित करने में महतपूर्वूमि का निभाई वे सैनिक विजयों का अनुसरन कर जापान को महान राष्ट बनाना चाहते थे तो ये सैनिक नेता जो थे वो सैनिक विजयों का अनुसरन करके जापान को एक महानराष्ट बनाना चाहते थे विस्तारबादी गटनाओं को प्रारंब करने की तातकालिक भूमिका 1929 इस वी के आर्थिक संकट ने निभाई जो काफी समय तक चला सन 1929 एवं 1931 के बीच आर्थिक संकट के कारण जापान के विदेशी वियापार का मूल्य घटकर लगबग आधा रह गया था यह जापान में गंभीर आंतरिक अशान्ती की आशंका उत्पन होने लगी बढ़ती हुई जनसंख्या को बसाने की समस्या कच्चे माल एवं अपना माल खपाने की समस्या आधिने जापान को एक विश्त्रित आर्थिक शेत्र की आवशक्ता को महसूस कराया जो बिना सामराजिवादी नीति के अनुगमन के असंभव था तो सिंपल सी बात है इससे आप समझने कि जापान में जो आर्थिक संकट के बाद जापान भी उससे अचुका नहीं रहा था जापान की जनसंख्या में प्रिती हो रही थी उसे उसकी फैक्टरियों के लिए कच्चा माल चाहिए था जो तैयार माल था उसको भी उसे बेचना था बाहर खपाना था तो इस तरह से उसको विस्तरित आर्थिक शेत्रों की आवशक्ता थी और यही कारण था कि जापान ने आप देखते हैं कि अपने आसपडोस के देशों के उपर आकरमर किये थे क्योंकि उसके बिना आर्थिक रूप से एक मजबूत राजी बनना उसके लिए संभव नहीं था जापान के इस बार के सामराजवाद का प्रारम मंचूरिया पर आकरमर से प्रारम हुआ एवंग 1941 इस बी में परल हारबर पर आकरमर के साथ अपनी चरम सीमा पर पहुँच गया जून 1931 में चीनी सैनिकों त्वारा एक जापानी कप्तान नाका मूरा की हत्या एवंग सितंबर 1931 में मुकदेन में हुए विस्पोर्ट जिससे जापानी रेलवे लाइन को थोड़ा नुकसान हुआ था तो इन घटनाओं ने मंचूरिया पर आकरमर करने का रास्ता जापान के लिए खोल दिया एनि उसको एक भाना मिल गया मंचूरिया पर आकरमर करने का चीनी आकरमर से जानबाल की रक्षा के नाम पर जापान ने अपना आधिपत्य शेत्र बढ़ाना प्रारम किया एवंग चार जवरणी 1932 को दक्षिण मंचूरिया पर आकरमर कर दिया उसने और उसका दक्षिण मंचूरिया के ऊपर पूण आधिपत्य हो गया तो 18 फरवरी 1932 को जापान ने मंचूरिया का नाम बदल कर मंचूर रख दिया एवंग वहाँ एक कठपुटली सरकार कायम कर दी इसके बाद जापान चीन में अपने विशेशीतों को निश्चित करने में बहुत सुस्पस्ट हो गया एवंग सुएंग को सुदूर पूर्व में शांतिका मसीहा परचारित करने लगा 1937 इसवी में मारको पोलो पूल की गटना ने उन्हें चीन के साथ दूसरे संगर्स में उलजा दिया किन्तो इस गटना के साथ-साथ जो वास्तविक तथ्य था वह यह था कि जापान चीन के उपर अपना नियंतरन रखना चाहता था जब दितिय विश्य उद्प्रारंब हुआ तो जापान को पूर्वी एशिया में सह संब्रिद्धिक्षेत्र या को प्रोस्परेटी स्फेयर बनाने का अच्छा उसर मिला जापान ने 1936 में जर्मनी एवंग 1937 में इटली से संधियां की इस प्रकार इस संधिके अनुसार जर्मनी एवंग इटली ने पूर्वी एशिया में जापान के आधिपत्य अस्ताफित करने का अधिकार को मान लिया तो इसको जो रोम, बरलिन, टोकियो, धूरी कहा जाता ह रोम, बर्लिन, टोकिया, एक्सिस वो बना था और तो चुकि तीनों ही देश जो थे इटली में मुसोलनी, हिटलर और जापान के जो सैनिक प्रशाशक थे यह सब जो है एक ही विचारधारा की व्यक्ति थे जापान के इस संबंध में किये गए प्रयास अमेरिका के साथ सीधर संगर्ष के रूप में सामने आये, अमेरिका जापान के प्रतिक कड़ा रुख अपना लिया था अमेरिका ने और जापान पर एक व्यापारिक प्रतिबंध लगा दिया था तो इस संगर्ष का आंतिम परड़ाम जापान दोरा परलहारवर पराक्रमण के रूप में सामने जो कि दिसंबर 1941 में हुआ था, इस गटना के ने सुदूर पूर्व को विश्वति की महाविपत्ती में फसा दिया, तो जहां तक जापानी सैनिक बाद के विश्वशांति पर प्रभाव का प्रशना है, एक शब्द में कहें तो यह बहुत ही विद्वनसक था, जापान की वि एक महान शक्ती बनना चाहता था, ने उसे मित्र रास्टों के साथ सीधे संगर्ष में लाखड़ा किया, इसका परणाम हुआ कि विश्वद्द का मार्ग प्रशस्त हुआ, और जापान के लिए और मानवता के लिए बहुत भैंकर सिद्ध हुआ, क्योंकि आप देखते हैं कि विश्वद्द समाथ होते होते जापान के उपर हिरोश्मा और नागाशाकी के उपर परमाण बंगिराये गए थे, और जिससे जापान को भयंकर जानबाल का नुकसान साना पणा, तो इस प्रकार में तो जापान में किस प्रकार से सैनिक वाद का उद्ध हुआ और कैसे दीरे-दीरे उसका विकास हुआ यह बहुत ही शंक्छेट में मैंने आपको बताने का प्रयास किया तो मित्रों वीडियो को subscribe कर लीजिए, please, please, please और like भी कीजिए और साथ ही साथ इसे share भी कीजिए, subscriber मुढ़ाने में मेरी मदद कीजिए जल्दी ही फिर कोई वीडियो लेके हाजिर होता हूँ आपके सामने शुबरात्री